Hi everyone, welcome back to learning JavaScript series. ये हमारा लेक्चर 11 है और टॉपिक है हमारा type conversion and type coercion. Actually type coercion हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो ये वीडियो है हमारा mainly focused on type conversion. नाम से आपको हल्का सा आइडिया लग रहा होगा, type conversion प्रोग्रामिंग का वो पार्ट है जिसमें एज अ प्रोग्रामर आप लैंग्वेज को कहकर किसी वैल्यू को किसी और टाइप में कर सकते हैं कन्वर्ट। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास 10 डबल कोट्स में एज अ स्ट्रिंग है, मैं चाहता हूं javascript इसको नंबर बना दे, तो मैं यूज करूंगा इसका type conversion. बहुत यूजफुल है, बहुत सारी जगहों पर लगता है। आपने हाल ही में अभी देखा था डायलॉग बॉक्स वाला जो वीडियो था, उसमें हमें जो वैल्यू मिल रही थी वो स्ट्रिंग की मिल रही थी, हम उसे कन्वर्ट कर रहे थे नंबर में यूजिंग पार्स आईएनटी कर रहे थे। दोस्तों वो type conversion है। अब ये और कैसे कैसे हो सकता है यही इस वीडियो में हम करेंगे एक्सप्लोर। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज उस पर कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। सब्सक्राइब करने से ज्यादा बेटर समझ आता है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं कोडिंग के थ्रू type conversion को एक्सप्लोर करना। सबसे पहले अपन बात करते हैं इन दोनों की वोकैबुलरी वाइज में डिफरेंस क्या है। तो दोस्तों type conversion प्रोग्रामिंग में वो सिचुएशन होती है जब एक प्रोग्रामर लैंग्वेज को कहकर वेरिएबल के टाइप या वैल्यू की टाइप एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कराता है। आई रिपीट माई वर्ड्स, जब जब आप as a JavaScript developer JavaScript को कहकर किसी वेरिएबल की टाइप या वैल्यू को किसी और टाइप में कन्वर्ट करवाओगे तो अपन बोलेंगे आप कर रहे हो type conversion. जैसे इमेजिन करिए मेरे पास इस तरीके से 10 है। अब ये कैसा 10 है? ये 10 स्ट्रिंग फॉर्म में है। मैं चाहता हूं ये 10 इस फॉर्म में आ जाए, तो दोस्तों इस प्रोसेस को अपन बोलते हैं js में type conversion. और अगर ये conversion मेरे कहे बिना javascript कर दे तो दोस्तों इस प्रोसेस को अपन बोलते हैं Type Coercion. Coercion पढ़ते हैं इसको, राइट। तो अगर conversion मेरे कहने पर हो तो वो type conversion है, javascript खुद कर दे तो इसको हम बोलते हैं Type Coercion. अब आगे बढ़ने से पहले दिमाग में डाउट आ रहा होगा कि सर हम conversion क्यों कर रहे हैं जब javascript खुद conversion कर सकती है। तो दोस्तों कई बार javascript का जो डिसीजन है वो मेरे प्रोग्राम के लिए सही नहीं होता है conversion का। मैं आपको एक डेमो देता हूं। इमेजिन करिए मैंने javascript से कहा मुझे सॉल्व करके दो 10 प्लस डबल कोट्स में 5। अब आपको याद होगा मैंने कहा था ये जो प्लस ऑपरेटर है ये javascript के अंदर कंकैटिनेट करने का काम करता है जब एक ऑपरेंड स्ट्रिंग टाइप का हो। तब आप मुझे बताइए यहां 10 की डेटा टाइप नंबर है, राइट, 5 की डेटा टाइप स्ट्रिंग है, लेकिन javascript क्या करेगी? javascript 10 को स्ट्रिंग बनाएगी रादर देन वो 5 को नंबर बनाए। तो मुझे इसका आंसर क्या मिलने वाला है? मुझे इसका आंसर एक स्ट्रिंग के फॉर्म में मिलने वाला है 105। अब अगर मैं नहीं चाहता हूं ऐसा हो, मैं चाहता हूं नहीं javascript 5 को नंबर बनाकर 10 प्लस 5 का आंसर मेरे को 15 दे, तो दोस्तों ये तब हो पाएगा जब हम js में परफॉर्म करेंगे type conversion. यानी जब जब javascript की कोडिंग के दौरान आप एज अ प्रोग्रामर एक वैल्यू को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करोगे, अपन बोलेंगे आप कर रहे हो type conversion. और अगर ये conversion js खुद करती है तो अपन बोलते हैं Type Coercion, राइट। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले type conversion से, फिर अगले वीडियो में मैं आपको डिस्कस करके समझाऊंगा what is type coercion. सबसे पहले बात होगी what is type conversion. तो what is तो समझ में आ गया, अब बात करते हैं करते कैसे हैं।
तो गौर करिए, सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि अगर मेरे पास कोई वैल्यू है और मुझे उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना हो तो js में ये काम अपन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों js में ये काम आप मल्टीपल तरीकों से कर सकते हैं। जो दो सबसे पॉपुलर तरीके हैं उनमें से एक है आप स्ट्रिंग नाम का मेथड यूज करें। गौर करिएगा, मेथड इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये स्ट्रिंग विंडो ऑब्जेक्ट का पार्ट है। पहले भी मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई फंक्शन विंडो से आ रहा है तो हम उसको बोलते हैं मेथड या ग्लोबल फंक्शन बोल सकते हैं, और क्योंकि विंडो डिफॉल्ट ऑब्जेक्ट है तो हमें स्ट्रिंग के पहले विंडो डॉट कहना कंपलसरी नहीं है। हम चाहें तो विंडो डॉट स्ट्रिंग बोल दें और चाहें तो हम सिर्फ स्ट्रिंग बोल दें, तो मैं जनरली स्ट्रिंग बोलूंगा। दूसरा तरीका है, आपके पास जितने भी वेरिएबल होते हैं आप उनसे एक टू स्ट्रिंग नाम का मेथड कॉल कर सकते हैं by writing the variable name dot and then to string, और आपको वो वेरिएबल कन्वर्ट होकर मिल जाएगा इनटू स्ट्रिंग। तो कितने तरीके हैं? दो हैं। या तो यूज करिए स्ट्रिंग नाम का ग्लोबल फंक्शन और या यूज करिए हर वेरिएबल के पास मौजूद टू स्ट्रिंग नाम का मेथड। इसको फटाफट एग्जांपल्स के थ्रू समझते हैं, आपको तुरंत क्लैरिटी आ जाएगी ये काम कैसे करेंगे। पहले दोनों के सिंटेक्सेस देख लीजिए। जो स्ट्रिंग वाला ग्लोबल फंक्शन है दोस्तों, उसको आप वो वैल्यू पास करेंगे पैरामीटर के तौर पे जिसे आप स्ट्रिंग में कन्वर्ट कराना चाहते हैं। जैसे इमेजिन करिए मेरे पास ए है, ए में 25 है, मैं चाहता हूं js इस 25 को स्ट्रिंग बना दे, तो मैं क्या बोलने वाला हूं? मैं बोलने वाला हूं लेट बी इक्वल टू, गौर कीजिएगा, followed by string of A. जब मैं बोलूंगा ना स्ट्रिंग ऑफ ए, तो मेरे पास बी में वैल्यू किस फॉर्म में आएगी? मेरे पास बी में वैल्यू एज अ स्ट्रिंग आ जाएगी। ये इस वाला तरीके को अपन रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिसमें हम स्ट्रिंग को पैरामीटर में अपनी वैल्यू दे रहे हैं और वो हमें कन्वर्ट करके दे रहा है उसे स्ट्रिंग में। यही काम करने का एक और तरीका है फ्रेंड्स, वो क्या है? मैं ये भी कह सकता हूं js से लेट सी इक्वल टू, ये देख रहे हैं आप टू स्ट्रिंग, मैं कह सकता हूं ए डॉट टू स्ट्रिंग। जैसे मैं बोलूंगा ए डॉट टू स्ट्रिंग, मुझे ऑटोमेटिकली सी के अंदर ए की वैल्यू 25 कन्वर्ट होकर मिल जाएगी एज अ स्ट्रिंग। तो हमारे पास ये दो तरीके हैं किसी भी वैल्यू को स्ट्रिंग बनाने में, किसी भी वैल्यू को नोटिस करिएगा, जरूरी नहीं आप 25 को स्ट्रिंग बना सकते हैं, आप बूलियन को स्ट्रिंग बना सकते हैं, आप और भी किसी तरह के डेटा को कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू स्ट्रिंग। इसके कुछ डिटेल्ड एग्जांपल्स लेते हैं और क्लैरिटी आपको मिलेगी। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल, मैंने कहा स्ट्रिंग ऑफ 10, क्या मिलेगा मुझे? 10 मिलेगा सिंगल कोट या डबल कोट में एज अ स्ट्रिंग। ओके, मैंने कहा 10 डॉट टू स्ट्रिंग, अगेन मुझे 10 मिल जाएगा in the form of a string. I said to JS string of true. अब ट्रू क्या है? ट्रू नेचर वाइज बूलियन है, पर जब मैं बोलूंगा ना स्ट्रिंग ऑफ ट्रू, तो js मेरे को रिटर्न करेगी true in the form of a string, correct. ऐसे ही स्ट्रिंग ऑफ फॉल्स अगर मैं बोलूंगा तो मुझे फॉल्स एज अ स्ट्रिंग मिल जाएगा। दोनों पे मैं टू स्ट्रिंग भी लगा सकता हूं, ट्रू डॉट टू स्ट्रिंग या false dot to string, accordingly मुझे आंसर मिलेगा। ऐसे ही अगर मैंने कहा स्ट्रिंग ऑफ नल, क्या मिलेगा मेरे को? नल मिलेगा in the form of a string. Null वैसे तो अगर आप नोटिस करें एक स्पेशल वैल्यू है, पर जब मैं बोलूंगा स्ट्रिंग ऑफ नल तो js मेरे को रिटर्न कर देगी null in the form of a string.
अगर मैंने js से कहा स्ट्रिंग ऑफ अनडिफाइंड, js मेरे को रिटर्न कर देगी undefined in the form of a string. मैंने js से बोला स्ट्रिंग ऑफ NaN, ये भी मेरे को मिल जाएगा in the form of a string. मैंने कहा nan dot to string, ये भी मिल जाएगा एज अ स्ट्रिंग। अब यहां इस बात का ख्याल रखिएगा कि वो जो नल और अनडिफाइंड है दोस्तों, उनके पास टू स्ट्रिंग अवेलेबल नहीं है, तो आप उनको जब भी स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना चाहें एक ही तरीके से करें, और वो एक ही तरीका के आप यूज करें स्ट्रिंग नाम का मेथड। बाकी NaN के पास है, बट इन दोनों के पास स्ट्रिंग टू स्ट्रिंग नाम का मेथड अवेलेबल नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं नंबर में किसी को कन्वर्ट करना हो तो कैसे करेंगे। ये वाले केस में आपके पास बहुत सारी वेराइटीज हैं। स्ट्रिंग वाले में तो दो थी ना, टू स्ट्रिंग और स्ट्रिंग, यहां बहुत सारे ऑप्शन है। कौन कौन से हैं पढ़िए। आप किसी भी वैल्यू को नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं, पहला तरीका इसे यूज करके, और याद रखिएगा ये सबसे ज्यादा रिकमेंडेड तरीका है। हम आगे के कोड में इसी को यूज करेंगे। पढ़ा मैं आपको सब रहा हूं, लेकिन most recommended way is to go for number, क्योंकि ये स्टैंडर्ड तरीके से वैल्यूज को नंबर में कन्वर्ट करता है। उसके अलावा दो और तरीके हैं जिनका हम ओवरव्यू ले चुके हैं डायलॉग बॉक्सेस वाले लेक्चर में, जिसमें हमने किसी भी स्ट्रिंग को कन्वर्ट करा था पार्स इंट से इंट में और पार्स फ्लोट से फ्लोट में। हालांकि ये इतने ज्यादा रिकमेंडेड नहीं है क्योंकि ये थोड़ा सा आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट जाकर काम करते हैं, जो js के रिकमेंडेशन या यूं कह लीजिए ईएस के रिकमेंडेशन के अगेंस्ट जाता है। Then we have another method जिसका नाम है फ्लोर, जो मैथ ऑब्जेक्ट के पास है। वैसे तो ये फ्लोरिंग करता है, बट ये फ्लोरिंग के साथ साथ वैल्यू को कन्वर्ट भी कर सकता है। चलिए सीधे बात करते हैं इन सबके सिंटेक्सेस के बारे में। सबसे पहले बात होगी नंबर का सिंटेक्स क्या है। सेम है जो स्ट्रिंग का है, आप नंबर लिखते हो, पैरेंथेसिस के अंदर वो वैल्यू देते हो जिस वैल्यू को आपको नंबर में करना है कन्वर्ट, राइट। इसी तरह से पार्स आईएनटी लिखते हो, पार्स आईएनटी को वो वैल्यू देते हो जिसे कन्वर्ट करना है। पार्स फ्लोट के साथ भी सेम कहानी है, पार्स फ्लोट लिखोगे, वैल्यू पास करोगे, and last but not the least आप लिखोगे मैथ डॉट फ्लोर और पैरामीटर में वो वैल्यू दे दो जिस वैल्यू को कन्वर्ट कराना है इनटू नंबर। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं व्हाइट बोर्ड पे और फिर चलते हैं सीधे एग्जाम्पल्स पे। चलिए पहला केस देखिए दोस्तों, पहला केस मैंने कहा नंबर डबल कोट्स में वन, क्या मिलेगा मेरे को? नंबर डबल कोट्स में वन मेरे को मिलेगा एज वन। मिलना भी चाहिए क्योंकि डबल कोट्स वाला वन अपने आप में स्ट्रिंग है, नंबर वन बोल दूंगा तो ये अपने आप में आ जाएगा एज अ नंबर। यही मैं आपको समझा रहा था और इसी चीज को अब मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। So we are into our development environment, type conversion मैंने बना लिया है। Let's go for example one dot H T M L. As usual हमारा बॉयलर प्लेट कोड, ये वाला पार्ट को करते हैं अपन drop and we are on to type conversion. ठीक, अब type conversion समझने के लिए देखिए मैंने कहा स्क्रिप्ट, ठीक है, मैंने js में सबसे पहले कहा let a equal to ten, notice करिएगा, let b equal to five, ठीक, मैंने कहा js से let c equal to a plus b, और फिर मैंने कहा लॉक कर दीजिए आप इस सी की वैल्यू को। तो अब आप नोटिस करिएगा मुझे आंसर में क्या मिलने वाला है, मुझे 15 नहीं मिलने वाला है, मुझे मिलने वाला है 105। क्यों 105? क्योंकि js ने अपना डिसीजन लिया और js ने a plus B करते वक्त a को स्ट्रिंग बनाना प्रेफर करा रादर देन वो b को नंबर बनाए। देखें, open with live server, application load हुई, आउटपुट में कुछ डॉक्यूमेंट डॉट राइट तो मैंने करा नहीं है, सीधे कंसोल पे ही प्रिंट करा है, रिफ्रेश करा और आप चेक कर पा रहे होंगे कंसोल पे अपन को मिल रहा है 105। मैं नहीं चाहता हूं मुझे 105 मिले, व्हाट आई वांट इज, मैं चाहता हूं JS A plus B जब करे ना तो A की जगह B को कन्वर्ट करे स्ट्रिंग से नंबर में। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कहना पड़ेगा नंबर, ओके नंबर, और पैरेंथेसिस के अंदर मैं पास करूंगा B। अब मैं JS को फोर्स कर रहा हूं कि मैं चाह रहा हूं 5 को स्ट्रिंग से नंबर बनाओ। सेव करा, एप्लीकेशन को चेक करा, तो आप नोटिस करिए अब अपन को आउटपुट में क्या मिल रहा है, rather than we are getting 105, now the answer is one, uh, 15, जो सम होता है 10 प्लस 5 का, राइट। तो इसको हम बोलते हैं अपनी तरफ से करा गया conversion. बहुत सारी लैंग्वेजेस में आप इसे एक्सप्लिसिट conversion या टाइप कास्टिंग बोलते हो, js में हम लोग इसको बोलते हैं type conversion. क्लियर? तो एक छोटा सा डेमो था नंबर फंक्शन की यूज समझाने के लिए। चलते हैं वापस अपन Slides की तरफ, बात करते हैं नंबर और क्या-क्या करता है। तो अब गेस करिए, अगर मैंने नंबर ऑफ 0 बोला, आई विल गेट 0। मैंने नंबर ऑफ 1, आगे पीछे स्पेस है, नंबर इनको ट्रिम कर देगा, हटा देगा और मुझे 1 रिटर्न कर देगा in the form of a number. और अगर मैंने नंबर को दोस्तों एम्प्टी स्ट्रिंग दी, मतलब कुछ भी नहीं है, स्पेस भी नहीं है उसमें, तो नंबर मेरे को रिटर्न करेगा 0। बहुत जरूरी बात है, समझिएगा इसको। अगर मैंने कहा नंबर 12.2, नंबर कोट्स हटा देगा और मेरे को रिटर्न कर देगा 12.2। अगर मैंने कहा नंबर 182, अब यहां पर ट्विस्ट है, अगर आप यही कोड पार्स आईएनटी से लिखते हैं, कौन सा, ये वाला कोड पार्स आईएनटी को देते हैं, तो पार्स आईएनटी आपको इसमें से 1 रिटर्न कर देगा। बट ईएस का यह मानना है कि अगर किसी स्ट्रिंग में डिजिट के अलावा कुछ और भी है तो फिर वो नंबर नहीं बनना चाहिए, उस केस में आना चाहिए नॉट अ नंबर यानी NaN। आप खुद सोचो, क्या भोपाल नंबर बनने लायक है? क्या मैं कह सकता हूं नंबर ऑफ भोपाल? नहीं कह सकता ना, क्योंकि भोपाल एक स्ट्रिंग है, वो नंबर कैसे बनेगा? इवन 1 भोपाल भी नंबर नहीं बनेगा, 1 नंबर वाला 1, यानी अगर ये भी लिखा ना मैंने 1 भोपाल, तो ये भी नंबर नहीं बनना चाहिए js के रूल्स के अनुसार। लेकिन नंबर फंक्शन तो इसको मानेगा और मुझे रिटर्न करके देगा NaN, पर दोस्तों पार्स आईएनटी इसमें से भोपाल हटाकर मेरे को 1 दे देगा। इसलिए मैंने बोला था वीडियो की स्टार्टिंग में पार्स आईएनटी भी ये काम करता है, बट वो थोड़ा स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट जाता है। व्हाट js रिकमेंड्स इज, अगर स्ट्रिंग के अंदर या डिजिट्स के अलावा कुछ और भी है, सिंबल या कैरेक्टर, तो फिर ये नंबर नहीं बनना चाहिए। वो ही हो रहा है हमारे साथ। तो अब जब मैं कहूंगा 182 को नंबर बनाओ, मुझे आंसर मिलेगा NaN, not a number. अगर मैं कहूंगा ट्रू को नंबर बनाओ, यस, मुझे आंसर मिलेगा 1, क्योंकि ट्रू और फॉल्स इंटरनली कन्वर्ट होते हैं 1 और 0 में। ऐसे ही दोस्तों अगर मैंने कहा नंबर ऑफ नल, बड़ा स्पेशल केस है, अगर आपने नल को नंबर में कन्वर्ट करा, JS is going to give you 0। लेकिन अगर आपने अनडिफाइंड को नंबर में कन्वर्ट करा, JS is going to give you NaN। एक और डिफरेंस हुआ नल और अनडिफाइंड के बीच में। पहले भी हमने पढ़े थे, नल वो वैल्यू है जो हम एक्सप्लिसिटली देते हैं, अनडिफाइंड वो वैल्यू है जो इंप्लिसिटली आती है। दूसरा फर्क क्या हुआ, अगर नल नंबर में कन्वर्ट करा जाएगा तो बन जाएगा 0, अनडिफाइंड अगर नंबर में कन्वर्ट करा जाएगा तो बन जाएगा नॉट अ नंबर या NaN। ये छोटे-छोटे स्पेशल केसेस हैं, इन्हें भूलिएगा मत, याद रखिएगा, आगे की प्रोग्रामिंग में बहुत बहुत काम आएंगे। आप जब ये समझोगे ना ये आउटपुट ऐसा क्यों आया, तो यही conversion के रूल्स आपकी हेल्प करेंगे। ठीक है, तो ये तो हुई बात नंबर्स की। अब बात करते हैं स्पेशल केसेस में पार्स आईएनटी कैसे काम करता है। तो पार्स आईएनटी दोस्तों सिंपल है, है वो भी नंबर के जैसा, बट थोड़ा सा आउटडेटेड है, सही तरीका नहीं है। मैंने कहा पार्स आईएनटी 1 तो js मेरे को रिटर्न करेगी 1। मैंने कहा पार्स आईएनटी 0, js मुझे रिटर्न करेगी 0। सब सही चल रहा है ना नंबर जैसा, देखते चलो आप। मैंने कहा पार्स आईएनटी स्पेस के साथ 1, पार्स आईएनटी स्पेसेस हटाकर मेरे को रिटर्न कर देगा 1। पर अगर मैंने कहा पार्स आईएनटी एम्प्टी स्ट्रिंग, अब ईएस के रूल्स कहते हैं एम्प्टी स्ट्रिंग जब नंबर बने तो 0 आना चाहिए। देखो पार्स आईएनटी क्या बोलता है, वो कहता है मैं तो NaN दूंगा, नॉट अ नंबर। ये अगेंस्ट जा रहा है, राइट, ये स्टैंडर्ड कोडिंग गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। इसी तरह से अगर मैंने कहा पार्स आईएनटी ऑफ 12.2, वेरी गुड, वो मुझे 0.2 हटाकर 12 दे देगा, देना भी चाहिए क्योंकि 12.2 का इंटीजर 12 बनता है। पर अगर मैंने पार्स आईएनटी को कहा 182, अब मैं क्या बोल रहा था अभी 2 मिनट पहले, js बोलती है अगर स्ट्रिंग में डिजिट के अलावा कुछ भी है तो वो नंबर नहीं बनना चाहिए। यहां डिजिट के अलावा ए आ रहा है ना, नंबर नहीं बनना चाहिए, लेकिन बनेगा। पार्स आईएनटी इसके अगेंस्ट और बोलेगा मेरी तरफ से ये 1 है। इसी तरह से अगर मैंने कहा ए वन टू, तब जरूर पार्स आईएनटी अपन को देगा NaN। यानी शुरुआत अगर आपकी स्ट्रिंग की किसी लेटर से हो गई तो पार्स आईएनटी फेल है, अदरवाइज पार्स आईएनटी आपको इनिशियल डिजिट तो निकाल कर दे ही देगा। लेकिन अगली प्रॉब्लम देखिए पार्स आईएनटी के साथ क्या है, ट्रू न्यूमेरिकली js के अंदर 1 होता है, होता है ना, अभी देखा आपने, लेकिन पार्स आईएनटी बोलता है NaN, फॉल्स के लिए भी बोलता है NaN, which is not at all a good practice. Even अगर आप उसको बोलोगे ना नल को कन्वर्ट करो, वो उसको भी NaN बोलेगा, जबकि js का रूल बोलता है नल जब नंबर बने तो 0 बने, अनडिफाइंड के लिए जरूर आना चाहिए NaN। इसलिए मैंने कहा पार्स आईएनटी यूज होता है बट बहुत कम। जो स्टैंडर्ड तरीका है वो ये है कि आप नंबर फंक्शन से conversion करें। ठीक है, तो अब हम पार्स आईएनटी बहुत रेयर यूज करा करेंगे। थ्रू आउट द कोर्स जब conversion करने की जरूरत पड़ेगी हम नंबर ही फंक्शन को यूज करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है पार्स फ्लोट। बिल्कुल पार्स आईएनटी जैसा है, बस फर्क इतना है कि जब आप इसको 12.2 जैसी वैल्यू देंगे तो ये भी आपको 12.2 देगा, बाकी सब इसका पार्स आईएनटी जैसा है। जैसे अगर मैंने कहा पार्स फ्लोट 1 1, अगर मैंने कहा पार्स फ्लोट 0 0, यहां ये भी नोट करिएगा 1.0 नहीं आ रहा है या 0.0 नहीं आ रहा है, क्योंकि js नंबर्स में पॉइंट तभी लगाती है जब उसको पॉइंट के बाद कुछ रेलिवेंट वैल्यू दिख रही है, अदरवाइज 1 को जब आप फ्लोट बनाओगे तो वो 1 ही बन रहा है। ठीक है, नेक्स्ट मैंने कहा पार्स फ्लोट स्पेस के साथ 1, स्पेसेस ड्रॉप हो जाएंगे, आई जस्ट गेट 1, मिलना भी चाहिए। मैंने कहा parse float of empty string, अगेन पार्स आईएनटी की तरह ये भी बोलेगा NaN, जबकि बोलना इसको चाहिए था 0। मैंने कहा पार्स फ्लोट ऑफ 12.2, बिल्कुल सही जवाब देगा 12.2। पर अगर मैंने कहा पार्स फ्लोट ऑफ 182, बोल देगा 1, जबकि बोलना क्या चाहिए NaN। मैंने कहा parse float of A12 NaN, मैंने कहा parse float of true NaN, parse float of false NaN, parse float of null NaN, parse float of undefined NaN, right. तो पार्स इंट पार्स फ्लोट आपस में सिमिलर है बट स्टैंडर्ड गाइडलाइंस के खिलाफ हैं, तो इनको कम यूज करना चाहिए। अब आते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग केस पे, और वो है फ्लोर से conversion कैसे करते हैं। तो पहले तो मैं आपको मैथमेटिकली फ्लोर का मतलब समझा दूं दोस्तों। मैथमेटिकली फ्लोर का मतलब होता है जो भी इसको वैल्यू दी जाए ये उसको उसके नियरेस्ट इंटीजर में कन्वर्ट करता है जो उससे छोटा हो। क्या बोला मैंने? मैंने बोला जैसे 1.7 ये एक वैल्यू है, इसका फ्लोर क्या होगा? 1 होगा। क्यों होगा फ्लोर 1? क्योंकि फ्लोर का मैथ्स में मतलब होता है नियरेस्ट इंटीजर वैल्यू स्मॉलर और equal to the value passed, smaller और equal to the value passed. तो अब आप बताओ 1.7 के नियरेस्ट इंटीजर स्मॉलर जो है वो 1 है ना, 1.7 के नियरेस्ट तो 2 भी होता है, बट ये अपन को रिटर्न करता है 1। क्यों? क्योंकि नियरेस्ट 1 है, 2 नियरेस्ट नहीं है, है ना। तो ये तो करता है ये फ्लोर, लेकिन इसके अलावा फ्लोर एक और काम करता है कि अगर मैं इसको डबल कोट्स में कुछ दूंगा ना तो ये उसको भी कन्वर्ट कर देगा नंबर में और फिर कर देगा उसकी फ्लोरिंग। देखो ध्यान से समझो, मैंने कहा math dot floor double quotes में 1, अब डबल कोट वाला 1 क्या है? स्ट्रिंग है, ये उसको कन्वर्ट कर देगा नंबर में और मेरे को रिटर्न करेगा 1, करेक्ट। मैंने कहा मैथ डॉट फ्लोर 0, मेरे को रिटर्न करेगा 0। मैंने कहा मैथ डॉट फ्लोर स्पेस के साथ 1, हटा देगा स्पेसेस, मेरे को रिटर्न करेगा 1। मैंने कहा math dot floor empty string, क्या होता है एम्प्टी स्ट्रिंग का स्टैंडर्ड conversion? हमेशा नंबर में करते हैं तो 0, ये उस स्टैंडर्ड बात को मानता है। बस एक छोटी सी समस्या है, क्या वो 12.2 के साथ है। अब 12.2 का नंबर क्या आना चाहिए? 12.2 आना चाहिए, बट मैंने क्या कहा ये फ्लोर करता है ना, तो पहले ये 12.2 को नंबर बनाएगा, नंबर बनाने के बाद उसको फ्लोर करके 0.2 हटाकर आपको सिर्फ रिटर्न करेगा 12। तो अगर आपको ऐसा कुछ करना हो तो, तो आप नंबर पे बिलीव करिए, नंबर यूज करिए, बाकी टेम्परेरी तौर पे फ्लोर भी काम कर ही देता है। नेक्स्ट आता है 182, स्टैंडर्ड रूल फॉलो करता है, NaN देगा, ये नहीं देगा आपको 1। मैंने कहा A12, उसको भी ये NaN नहीं देता। मैंने कहा math dot floor true, standard rule follow करेगा, ट्रू को कन्वर्ट करेगा 1 में। मैंने कहा math dot floor false, standard rule follow करेगा, कन्वर्ट करेगा 0 में। अगर मैंने कहा नल, स्टैंडर्ड रूल फॉलो करेगा 0 में। मैंने कहा अनडिफाइंड, तो मेरे को रिटर्न करेगा NaN, है ना। अब आगे बढ़ने से पहले एक समरी मैं आपको दे देता हूं कि js में जब आप चीजों को नंबर में कन्वर्ट करते हो ना, स्टैंडर्ड रूल क्या कहता है दोस्तों। स्टैंडर्ड रूल कहता है कि अगर आप अनडिफाइंड को नंबर बनाओगे हमेशा NaN आना चाहिए, और आता ही है अगर आप नंबर वगैरह यूज करते हैं।
नल को अगर आप नंबर में कन्वर्ट करोगे हमेशा जीरो आना चाहिए, स्टैंडर्ड रूल ये कहता है, जबकि पार्स आईएनटी इसको नहीं मानता है। ट्रू या फॉल्स को नंबर में कन्वर्ट करोगे, they should be converted to one and zero respectively, standard rule कहता है। किसी स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट करोगे दो बातें होंगी। अगर उस स्ट्रिंग में सिर्फ डिजिट्स हैं, जैसे, जैसे ये 1 2 3, तो ये प्रॉपर 123 बन जाएगा। पर अगर इस स्ट्रिंग में डिजिट्स के अलावा कुछ भी है, अब कुछ भी में पॉइंट नहीं आ रहा है, है ना, आप ये मत सोचना कुछ भी मतलब 12.3 कन्वर्ट होगा, बिल्कुल होगा और 12.3 बनेगा। लेकिन दोस्तों अगर ये 12.3 की जगह होता ट्वेल्व डॉलर थ्री, तो दोस्तों मेरे को मिलता NaN। क्यों? क्योंकि रूल कहता है कुछ भी अगर आता है जो नॉन न्यूमेरिक है, डबल कोट्स या सिंगल कोट में, तो मिलने वाला आंसर आपको मिलेगा हमेशा NaN, right. तो सिंपल सी बात है, आपकी स्ट्रिंग प्रॉपर कन्वर्ट हो जाएगी, बट उसमें होने चाहिए सिर्फ डिजिट। कुछ और हुआ, will get to see the value NaN, जो अपने आप में है नॉट अ नंबर। ठीक है, धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे, ये चीजें आपके यूज टू हो जाएंगे, आप यूज टू हो जाओगे, आदत हो जाएगी आपको, और आपको फिर ये चीजें आराम से दिमाग में बैठ जाएंगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग, और वो है बूलियन में conversion js में कैसे होता है। तो दोस्तों बूलियन का conversion हमेशा सक्सेसफुल होता है, पहली बात, कभी आपको NaN जैसी चीजें नहीं मिलेंगी। बस ये समझना बहुत जरूरी है कि js में किन वैल्यूज को js ने फॉल्स और किन को ट्रू माना है, है ना। बूलियन में कन्वर्ट करने का एक ही तरीका है, वैरायटीज नहीं है जैसे नंबर और स्ट्रिंग में है, एक ही तरीका और वो है विंडो का फंक्शन बूलियन। बट js जब बूलियन कन्वर्ट करेगी तो कब ट्रू कब फॉल्स देगी ये समझना जरूरी है। बल्कि आप एक चीज समझ लो, वो कब आपको फॉल्स देगी, कब आपको फॉल्स देगी के अलावा जितने केस है ना दोस्तों सब ट्रू के केस हैं। जैसे js की नजरों में पांच चीजें हमेशा फॉल्स होती हैं। कौन सी पांच चीजें, ध्यान देना। js जीरो को बूलियन बनाएगी तो फॉल्स देगी, js एम्प्टी स्ट्रिंग को बूलियन बनाएगी फॉल्स देगी, js NaN को बूलियन बनाएगी फॉल्स देगी, नल को बूलियन बनाएगी फॉल्स देगी, and last but not the least undefined को बूलियन बनाएगी फॉल्स देगी। इसके अलावा js हर वैल्यू को बूलियन बनाएगी तो ट्रू देगी। समझने वाली बात है। एक छोटा सा केस बताता हूं। एम्प्टी स्ट्रिंग जब बूलियन बनेगा तो फॉल्स बनेगा, लेकिन जब आप एम्प्टी एरे दोगे ना इसको और ये उसको बूलियन बनाएगा ना तो ये उसको ट्रू बना देगा। एरे हम आगे पढ़ेंगे, बट जो लोग थोड़ा बहुत जानते हो ये बड़ा स्पेशल केस है, इसलिए आप सिर्फ इतना याद रखो js में फॉल्सी वैल्यूज किसको बोलते हैं। फॉल्सी वैल्यूज पांच चीजों को बोलते हैं। कौन पांच चीजें? Zero, empty string, null, undefined, NaN, ये फॉल्सी हैं। इसके अलावा जो भी है वो js के लिए बूलियन में कन्वर्ट होगा तो ट्रू ही बनेगा, सिंपल एंड स्ट्रेट। ठीक है, एग्जाम्पल्स की तरफ चलते हैं। ठीक, फंक्शन एक ही हमारे पास बूलियन नाम का, तो ज्यादा कुछ सिंटेक्स उसमें है नहीं डिस्कस करने लायक। आप बूलियन को वैल्यू दीजिए, जिसको कन्वर्ट करना है ये कन्वर्ट करके दे देगा। ठीक, अब मैंने कहा बूलियन ऑफ 10। अब आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए मैं ऊपर लिख देता हूं कौन कौन js के लिए फॉल्स है। जीरो फॉल्स है, एम्प्टी स्ट्रिंग फॉल्स है, NaN फॉल्स है, नल फॉल्स है, अनडिफाइंड फॉल्स है। ठीक है, अब आपको बस ये देखना है कि जो आप दे रहे हो वो इनमें से किसी से मैच कर रहा है क्या। अगर कर रहा है तो विल गेट फॉल्स, नहीं तो विल गेट ट्रू। तो बताओ 10 इनमें से किसी से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है ना, will get true, right. Next boolean of 0, इनमें से किसी से मैच कर रहा है? हाँ, 0 फॉल्स ही होता है, will get a false, right. Bhopal इनमें से किसी से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है, भोपाल एम्प्टी स्ट्रिंग नहीं है, will get a true. Then false, of course वो तो फॉल्स होना ही है, ठीक है। देन मैंने कहा boolean of empty string, empty string will be false, correct. Boolean of string with a space will get a true. Boolean of null ऊपर मैच कर रहा है, कर रहा है, will get a false. Boolean of undefined match कर रहा है, will get a false, right. इसी तरह से अगर हम करेंगे बुलियन ऑफ NaN, ये सब भी अपन लोगों को वैल्यू रिटर्न करेंगे, सॉरी फॉल्स, क्योंकि NaN उन 5 वैल्यूज में है। अब अगले वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा आपसे बहुत important topic which is type coercion. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, सी यू।